सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Car University की एक नई वीडियो में। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ Grand i10 Nios का न्यू वेरिएंट जो अभी हाल ही में लॉन्च किया है hyundai ने, जिसका नाम है, ये मैग्ना पे बेस्ट वेरिएंट है, इसका नाम corporate edition रखा गया है और इसमें कुछ एडिशनल फीचर्स दिए गए, सिर्फ एडिशनल थर्टी थाउजेंड एक्स्ट्रा लेके। तो फ्रंट में आप देख सकते हो ये जो ग्रिल दिखाई दे रही है आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर की, ये पहले सिल्वर कलर की आती थी और डार्क कलर्स में ग्लॉसी ब्लैक आती थी। लेकिन अभी hyundai ने क्या किया कि कस्टमर्स की पसंद को सुना है और वाइट कलर में भी ये ग्लॉसी ब्लैक कलर की ग्रिल देने लग गए हैं, जो कि बहुत ही अच्छी लग रही है पर्सनली मुझे, मैं बताऊँ तो। तो यहाँ पे फ्रंट की तरफ हमें सेम वैसा ही लुक मिलता है जो नियोस के मैग्ना वेरिएंट में आता है। तो चलिए मैं आपको बताऊंगा क्या-क्या एक्स्ट्रा फीचर्स मिल रहे हैं थर्टी थाउजेंड्स में। और चलिए फ्रंट से शुरू करते हैं। तो आगे की तरफ हमें, मैंने जैसे कि बताया, वो ग्रिल हमें एक्स्ट्रा मिल रही है ग्लॉसी ब्लैक कलर की, बहुत ही अच्छा टच देने की कोशिश की है इस वेरिएंट में। तो उसी की तरह यहाँ पे हमें जो हेडलैम्प है वो हेलोजन हेडलैम्प मिल रहे हैं। यहाँ पे प्रोजेक्टर हेडलैम्प या एलईडी हेडलैम्प्स का यूज़ नहीं किया गया, नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प है बल्ब के साथ, जो कि सिंपल और सोबर लुक दे रही है फ्रंट से। और फॉग लैम्प्स भी यहाँ पे हमें नहीं मिलते इस वाले वेरिएंट में। तो मैं बात करूँ अगर इसकी विड्थ, लेंथ और व्हील बेस की, तो वो टियागो से थोड़े से माइनर पॉइंट से ज़्यादा है। तो ये corporate edition variant छः लाख उनतीस हज़ार में एक शोरूम आता है और साढ़े सात लाख रुपए का ये ऑन रोड आपको पड़ जाएगा आपके सिटी में। और हमें इसमें मिलता है 1.2 लीटर का कापा सीरीज़ का पेट्रोल इंजन जो प्रोड्यूस करता है 82 bhp। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पे हमें DRL मिल रही है, बहुत अच्छी बात है इस वेरिएंट से। और ब्लैक आउट पूरे इसके हेडलैम्प से। साइड प्रोफाइल में भी कुछ चेंजेस है, जैसे कि इसका ओवरव्यू पूरा ब्लैक हो चुका है, ग्लॉसी ब्लैक कलर में हो चुका है। और हेडलैम्प में भी साइड कलर, साइड में भी ब्लैक, ग्लॉसी ब्लैक का यूज़ हमें दिखाई दे रहा है। और जैसे कि आप देख रहे हो इसके ये जो है अलॉय व्हील्स नहीं है, ये व्हील कैप्स है उसके ऊपर, और ये भी पूरे ब्लैक्ड आउट है। ये व्हील कैप्स है, इसकी एक सौ पचहत्तर साठ आर पंद्रह की प्रोफाइल है, 15 इंच के इसमें टायर मिल रहे हैं। बॉडी कलर के इसके डोर हैंडल्स मिल रहे हैं। यहाँ पे रूफ रेल्स ऐड कर दी गई है इस वेरिएंट से ही, और ग्लॉसी ब्लैक कलर में पूरे इंडिकेटर के टर्न इंडिकेटर के साथ है ओवरव्यूएम, जो कि इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल भी हो चुके हैं अभी।
तो रियर प्रोफाइल में देखते हैं तो यहाँ पर corporate edition की बैजिंग दी गई है और यहाँ पे क्रोम की लाइनिंग है, नियोस की बैजिंग बीच में है, hyundai का लोगो भी है, Grand i10 Nios की बैजिंग है, hyundai का लोगो बड़ा सा और corporate edition यहाँ पे एडिशनल है। और इस वेरिएंट में हमें ना ही वाइपर मिल रहे हैं और ना ही डिफॉगर, लेकिन टेल लैम्प्स सिंपली वैसे ही मिल रहे हैं, दो बल्ब और कुछ इस तरह के। वाइपर डिफॉगर नहीं मिलता, लेकिन स्टॉप लैम्प हमें यहाँ पे मिल जाता है। स्पॉइलर नहीं मिल रहा है इस वेरिएंट में भी, और नॉर्मल एंटीना मिल रहा है। रिफ्लेक्टर्स दोनों साइड में मिल रहे हैं बम्पर पे। लेफ्ट साइड देखते हैं तो लेफ्ट साइड में हमें मिलता है इसका फ्यूल कैप। इसमें हमें मिलता है 37 लीटर का फ्यूल टैंक। कुछ इस तरह से इसका एक्सटीरियर, एक्सटीरियर लुक है। तो चलिए अंदर जाके देखते हैं। इंटीरियर में पूरा ब्लैक इंटीरियर रखा गया है corporate edition का, और कुछ कुछ रेड एलिमेंट भी है जो कि बहुत ही स्पोर्टी लुक देते हैं अंदर से, और पूरा ब्लैक है ये। रेड कलर की स्टिचिंग और एसी वेंट्स पे भी रेड कलर का एलिमेंट यहाँ पे यूज़ किया गया है बहुत अच्छे से। यहाँ पे स्पोर्टी लुक अंदर से एक देने की कोशिश की गई है hyundai ने, और अंडर थाई सपोर्ट भी अच्छा खासा मिल रहा है। ड्राइवर साइड सीट हमें हाइट एडजस्टेबल नहीं मिलती, और इसका कुछ इस तरह का स्टीयरिंग व्हील मिलता है, पूरा ब्लैकड आउट है, और ये ना ही लेदर रैप्ड है और ना ही डी कट में है, नॉर्मल गोल स्टीयरिंग मिल रहा है। यहाँ पे पावर विंडो के कंट्रोल मिल रहे हैं, ओ आर एम के कंट्रोल मिल रहे हैं, और ये पावर एडजस्टेबल और फोल्डेबल भी ओ आर एम के कंट्रोल्स यहाँ पे मिल जा रहे हैं। बॉटल होल्डर भी है डोर पे। तो यहाँ पे हमें मैग्ना वेरिएंट में जो है बटन वाला जो आता था टू डी स्टीरियो, वो निकाल के यहाँ पे हमें स्क्रीन टच मिल रहा है। इसमें एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले नहीं मिलता, लेकिन ये मिरर लिंक हो जाता है अपने फ़ोन से, तो बहुत अच्छी बात है। इसमें सब चीज़ें चल जाएंगी थ्रू the mirror link. तो ये बाद में कंपनी लगा के देती है, पहले इसमें कुछ नहीं आता। तो ये corporate edition में एडिशनल फीचर है, वो थर्टी थाउजेंड में इंक्लूड। तो स्टीयरिंग व्हील कुछ इस तरह का है। सिंपली यहाँ पे हमें मीडिया के सारे कंट्रोल स्क्रीन के रिलेटेड, यहाँ पे वाइपर और यहाँ पे इंडिकेटर के और हेडलैम्प के कंट्रोल मिल जाते हैं। स्टीयरिंग सिर्फ ऊपर नीचे होता है, आगे पीछे नहीं होता, टिल्ट एडजस्टेबल है। और यहाँ पे इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, बीच में हमें ओडोमीटर मिल जाता है, टैकोमीटर मिल जाता है, स्पीडोमीटर भी है। यहाँ पे मैनुअल एसी मिलता है, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल नहीं मिलता, हजार्ड लाइट। और यहाँ पे ग्लो बॉक्स आप देख सकते हो, डिसेंट साइज़ का है, कूल नहीं है, लेकिन यहाँ पे स्पेस और मैनुअली एडजस्टेबल I R V M. यहाँ पे टिकट होल्डर, यहाँ और यहाँ पे मिरर मिल जाता है। यहाँ पे इसका ट्वेल्व वोल्ट पावर सॉकेट, यहाँ पे मोबाइल रखने के लिए जगह, और five speed manual transmission gear box आप देख सकते हो।
ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन है।
पाँच गियर के साथ है। यहाँ पे गियर इंडिकेटर भी मिलता है। रेड कलर की स्टिचिंग यहाँ पे भी दी गई है।
सेफ्टी के लिए हमें two airbags, A B S, E B D सारे फंक्शन सेफ्टी के मिल जाते हैं।
तो चलिए इसका रियर सीट कंफर्ट देखते हैं।
रियर में हम स्पेस देखते हैं तो रियर में कार डोर भी वैसे ही पावर विंडो के कंट्रोल के साथ पूरा ब्लैकड आउट डोर मिलता है, डोर पैनल, और अंडर थाई सपोर्ट भी अच्छा खासा मिल जाता है हमें नियोस में। यहाँ पे दो लोग तो आराम से बैठ सकते हैं, लेकिन तीसरा बच्चा हो तो अच्छे से बैठ पाएगा। बीच में एसी वेंट के साथ बारह वोल्ट का पावर आउटलेट भी मिलता है। एसी वेंट्स इस सेगमेंट में hyundai ने स्टार्ट किया था देना। सीट के अंदर पॉकेट्स नहीं मिलती।
सब हेडरेस्ट जो है फिक्स है और ऊपर लाइट मिलती है येलो कलर की। बीच का हम भी छोटा है तो तीसरा जन भी बैठ सकता है इधर।
पीछे वाले हेडरेस्ट जो है एडजस्टेबल नहीं है। और बूट स्पेस देखते हैं तो यहाँ पे हमें 260 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है, जो कि टियागो के बूट स्पेस से बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे स्पेयर व्हील मिल जाता है 14 इंच का 14 इंच का स्पेयर व्हील मिलता है। और इस सीट फोल्ड भी हो जाती है, जिससे बहुत सारा यहाँ पे स्पेस बन जाता है। तो ये थी कुछ नियोस की स्पेसिफिकेशंस। तो आपको गाड़ी पसंद आई होगी तो ज़रूर इसे ख़रीदिए। बहुत ही रिफाइंड इंजन और बहुत ही अच्छा माइलेज ये आपको निकाल के देगी।
लगभग ये 19 से 21 का माइलेज आपको अराउंड निकाल के देगी।
इसमें सिर्फ एक कमी है टियागो से कंपेयर करें तो, वो है बिल्ड क्वालिटी की। टियागो में जो बिल्ड क्वालिटी आती है वो वो फोर स्टार रेटेड है और कहीं ना कहीं ये बहुत कम बिल्ड क्वालिटी प्रोड्यूस करती है जो नियोस है।
नियोस में हमें टू स्टार सेफ्टी रेटिंग मिलती है।
तो ये गाड़ी यहाँ पे हमें साढ़े सात लाख के अंदर ये corporate editon मिल रहा है। तो वैल्यू फॉर मनी है ये वेरिएंट, किसी को लेना हो तो ज़रूर ले। और
जिसके लिए सेफ्टी फर्स्ट प्रायोरिटी नहीं है वो गा, ये गाड़ी ले सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।